मित्रों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल में। आज के इस वीडियो में हम सभी लोग टीजीटी और पीजीटी चित्रकला की तैयारी के लिए महत्वपूर्ण तथ्यों का अध्ययन करेंगे। आज लगभग सौ से अधिक महत्वपूर्ण तथ्य का अध्ययन करने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो आपके लिए इम्पोर्टेंट है। तो चलिए इन महत्वपूर्ण तथ्यों का अध्ययन करते हैं। अगर वीडियो आपको पसंद लगेगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा लोगों को। तो बलबीर सिंह कट की एक मूर्ति है नांदेश्वर। ये मूर्ति शिल्प कहाँ पर है? National gallery of modern art, New Delhi में। तो बलबीर सिंह कट का नांदेश्वर मूर्ति शिल्प जो है वो national gallery of modern art New Delhi में सुरक्षित है। और वशिष्ठता के आधार पर, वरिष्ठता के आधार पर एम एफ हुसैन पहले आएंगे, फिर सैयद हैदर रजा आएंगे, फिर सतीश गुजराल आएंगे। आगे देखते हैं के बी जेना किससे जुड़े हैं? तो पॉटरी कला विधा से के बी जेना जुड़े हैं। भारतीय मूर्तिकला की दो अति विशिष्ट कृतियाँ क्या हैं? तो भारतीय मूर्तिकला की दो विशिष्ट कृतियाँ मानी जाती हैं बुद्ध एवं नटराज की मूर्ति। आगे देखते हैं पीलू पोछकन वाला किसमें काम करते थे? तो एल्यूमिनियम और पत्थर माध्यम में पीलू पोचखन वाला काम करते थे। पकी हुई मिट्टी की ईंटों से बना सबसे पहला मंदिर कौन सा है? तो भीतर गांव का मंदिर है। त्रिनाले प्रदर्शनी का आयोजन का अंतराल पूछा जा रहा है, तो अंतराल दो वर्ष होता है और हर तीन वर्ष में अंतर्राष्ट्रीय चित्रकला प्रदर्शनी होती है, उसको त्रिनाले कहा जाता है। आगे देखते हैं त्रिवार्षिकी भारत अंतर्राष्ट्रीय कला प्रदर्शनी का आरंभ हुआ था उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में और त्रिनाले दिल्ली में आयोजित होता है। आइए आगे देखते हैं गुजरात का संबंध अपभ्रंश शैली से है। एलिफेंटा ये मूर्तिकला शैली के लिए प्रसिद्ध है। वैशाली लोक कला शैली के लिए प्रसिद्ध है और पटना बाजार शैली के लिए प्रसिद्ध है। आगे देखते हैं भारतीय कला बाजार की प्रथम अंतर्राष्ट्रीय नीलामी क्रिस्टी द्वारा प्रारंभ हुई थी 2013 में। ठीक है, भारतीय कला बाजार की प्रथम अंतर्राष्ट्रीय नीलामी जो हुई थी क्रिस्टी के द्वारा 2013 में की गई थी और क्रिस्टी कलाकृतियों की नीलामी घर है। ठीक है, कला नीलामी की ऑनलाइन संस्था सैफरन आर्ट संचालित करता है, तो इसको संचालित करता है मीनल वाजिरानी। आगे देखते हैं अंत्येष्टि संबंधी कला कहा जाता है, तो मिस्र की कला को अंत्येष्टि संबंधी कला कहा जाता है। मृतकों की पुस्तक बुक ऑफ डेथ लिखी गई है मिस्र में और मिस्र की कला शैली की अवधारणा संबंधित आत्माओं से। आगे देखते हैं हेमूत का अर्थ क्या होता है? तो कारीगर। फ्रेंच रोमनस्क कला के सर्वश्रेष्ठ उदाहरण हैं पोइतू के चर्च में।
मिस्र की प्रथम भवन निर्माण कला कितनी पुरानी है? तो पच्चीस सौ बीसी। मिस्र की प्रथम भवन निर्माण कला पच्चीस सौ बीसी पुरानी है। कुछ चित्र दिए गए हैं और संबंधित हैं तो घनवादी चित्र है बीपिंग वुमन, अभ्यंजनावादी चित्र है द सिक चाइल्ड, अतियथार्थवादी चित्र है द परसिस्टेंट ऑफ मेमोरी और उत्तर प्रभाववादी चित्र है द पोटैटो ईटर्स। आगे देखते हैं। प्रारंभिक ईसाई काल के चित्र सर्वप्रथम बनाए गए थे समाधि और गुफाओं पर। सर्वप्रथम पाषाणकालीन औजार मिले हैं पल्लवरम से। अमरावती स्तूप कहाँ स्थित है? आंध्र प्रदेश के गुंटूर जिले में है। अमरावती का स्तूप आंध्र प्रदेश में स्थित है कृष्णा नदी के किनारे। अमरावती की मूर्तियों पर क्या दिखाई देता है? रोमन का प्रभाव झलकता है अमरावती की मूर्तियों पर। गोदावरी तथा कृष्णा नदियों के बीच जो मूर्त मूर्ति शिल्प का केंद्र है वो अमरावती का है। प्रबल गतिशीलता अमरावती की कला की प्रमुख विशेषता है। सांची का स्तूप विदिशा में स्थित है। सांची स्तूप पर संदेश खुदा हुआ है तो ब्राह्मी लिपि में खुदा हुआ है। सांची में प्रदर्शित कला व शिल्प संबंधित है बौद्ध धर्म से। सांची स्तूप की खुदाई विशेषता हाथी दांत की नक्काशी जान पड़ती है। आगे देखते हैं। सांची की सांची में प्रदर्शित किया गया बौद्ध धर्म की कला शिल्प को। सांची और भरहुत बना है शुंगकाल में और भरहुत ग्राम सतना में स्थित है। सांची जाना जाता है बौद्ध स्तूप के लिए। सांची स्तूप आकार है इसका अर्धवृत्ताकार। तोरण द्वार विश्व प्रसिद्ध है तो सांची स्तूप का तोरण द्वार जो है विश्व प्रसिद्ध है। भरहुत में भी सांची की भांति क्या है? तीर्थंकर की मूर्ति का अभाव है, मतलब तीर्थंकर की मूर्ति नहीं है। जेतवन का दान मूर्ति शिल्प कहाँ है? ये भरहुत में स्थित है। जेतवन का दान तक्षशिला का सबसे महत्वपूर्ण स्तूप है धर्मराज का। भारतीय मूर्तिकला में हास्य व्यंग का शिल्पांकन विशेष रूप से हुआ है, कहाँ पर? भरहुत में हुआ है। सांची का सालभंजिका यक्षी आकृति आंध्र काल की है। ये जो वन पॉइंट नोट्स हैं ये आपके रिवीजन के लिए हैं और बहुत ही लाभदायक हैं। ये एग्जाम तक आप इसको रिवीजन करते रहिए तो यहाँ से आपको जरूर प्रश्न का लाभ होगा। स्तूप चैत बिहार देन है शुंग युग के। शुंगकालीन शिल्प प्रभावित करते हैं बौद्ध, जैन और ब्राह्मण धर्म से।
अष्टभुजाकार इस शेर शाह सूरी का मकबरा जो सासाराम बिहार में वो अष्टभुजाकार है। अलाई मीनार दिल्ली में स्थित है। रामचरितमानस की रचना हुई थी अकबर के शासनकाल में, तुलसीदास ने किया था। रामायण के रचयिता महर्षि वाल्मीकि हैं। और सही क्रम है, मौर्य पहले आए, फिर कुषाण आए, फिर गुप्त, फिर प्रतिहार। बिहार गुफाओं को कहा जाता है संघाराम। बिहार में बैठ बनी बैठक उसको कहते हैं प्रत्युपस्थान शाला। चैत्य को पूजा घर कहा जाता है और चैत्यों का उद्देश्य पूजा के लिए किया गया था। इसका निर्माण चैत्य गुफाओं का उपयोग होता था प्रार्थना और उपासना के लिए और बौद्ध भिक्षु बिहार में रहते थे। स्तूप प्रतीक है समाधि का और कई शहरी इमारतों में चित्रित आकृतियों के अस्तित्व का वर्णन है विनय पिटक में। बौद्धों में मूर्ति पूजा का समर्थक संप्रदाय है महायान। भारतीय मूर्तिकला की शैली का सही अनुक्रम है कुषाण काल, गुप्त काल, पाल और चंदेल। बौद्ध धर्म का मुख्य बड़ा मंदिर कौन सा बिहार प्रांत में है। आमेर किला जयपुर के भव्य मंदिर तोरण द्वार तथा गरुड़ी छतरी के लिए प्रसिद्ध है जगत शिरोमणि मंदिर। अर्थुना मंदिर समूह स्थित है बांसवाड़ा जिला में। अर्थुना मंदिर समूह स्थित है बांसवाड़ा जिला में। चाँद बावड़ी तथा नवीं सदी के हर्ष माता मंदिर की मूर्तियों के लिए राजस्थान के लिए प्रसिद्ध स्थान है आमेरी। सहस्त्रबाहु मंदिर समूह है उदयपुर संभाग में और उदयपुर के समीप नागदा में प्रसिद्ध मंदिर सहस्त्रबाहु मंदिर है। चट्टानों को काटकर मंदिर बनाने की कला सबसे पहले जो प्रचारित हुआ था पल्लव शासक महेंद्र वर्मन ने। तारीख अल्फी क्या है? ईरान का इतिहास है। ब्रह्मा के चार मुख्य प्रतीक हैं, चार वेदों के। वेद क्या हैं? वेद कितने हैं? चार हैं। वेद की रचना संस्कृत भाषा में हुई है। चारों वेदा, चारों वेदों में गेयात्मक वेद जो है सामवेद है। संगीत का जन्म यहीं पर बताया जाता है इसी वेद से। विद्युत सिद्ध विद्युत चित्र, अविद्य चित्र, रस चित्र और धूल चित्र का वर्णन मिलता है उपनिषद काल के ग्रंथों में। देखते हैं भारतीय चित्र एवं मूर्तियों में देव आकृतियों के पीछे जो बना हुआ चक्र प्रतीक है सूर्य सम्मान चक्र का। आगे देखते हैं, भारतीय प्रतीक स्वास्तिक विकास विकसित हुआ सूर्य से। गौतम बुद्ध का उद्देश्य था चरत भिक्खते बहुजन हिताय बहुजन सुखाय। बुद्ध उप, बुद्ध अपने उपदेश मुख्य रूप से देते थे पाली भाषा में। पाली भाषा में रचित बौद्ध ग्रंथ का नाम विनय पिटक था। बौद्ध धर्म विनय पिटक लिखा गया है पाली भाषा में। रॉक गार्डन चंडीगढ़ में स्थित है। नेक चंद रॉक गार्डन चंडीगढ़ में है। रॉक गार्डन चंडीगढ़ का डिजाइन थे नेकचंद। नेकचंद सैनी का संबंध रॉक गार्डन से है। प्रसिद्ध लौह स्तंभ नई दिल्ली में स्थित है। मूर्तियों पर ओपदार पालिश की विशेषता कहाँ की है? मौर्य काल की है। चंद्रगुप्त विक्रमादित्य द्वारा बनाई गई लाट जो है लौह माध्यम में बना हुआ है। अशोककालीन शिलालेख को पढ़ने का सबसे पहले श्रेय पाया था जेम्स प्रिंसेप ने। सारनाथ का धमेख स्तूप के निर्माण करता थे मौर्य। और सारनाथ स्तंभ पर आकृति नहीं है तो गाय की आकृति नहीं बनी हुई है। सारनाथ के स्तंभ की चौकी पर चार जानवरों में आकृतियाँ उत्कीर्ण हैं तो बैल, घोड़ा, शेर और हाथी। सम्राट अशोक के काल में निर्मित जिस स्तंभ के परगहे को भारत का राष्ट्रीय चिन्ह घोषित किया गया वह कहाँ पर है? सारनाथ में स्थित है। अशोककालीन स्तंभ के परगहे को राष्ट्रीय चिन्ह का गौरव प्राप्त है सारनाथ स्तंभ को। सारनाथ पिलर बना है तीसरी शताब्दी ईस्वी पूर्व। सारनाथ का सिंह मुखाकृत जो मौर्य वंश का है ये तीसरी शताब्दी ईस्वी पूर्व में बना हुआ है। सारनाथ का सिंह स्तंभ निर्मित हुआ है अशोक के शासनकाल में। सारनाथ की दो प्रसिद्ध मूर्तियों का नाम है विशाल बोधिसत्व एवं धर्मचक्र प्रवर्तन बुद्ध। बौद्ध धर्म का सबसे प्राचीन स्तूप सारनाथ है। बौद्ध धर्म की प्रारंभिक मूर्तियां बनी हुई चुनार पत्थर से। सुल्तानगंज से प्राप्त गुप्तकालीन बुद्ध की ताम्र प्रतिमा की मुद्रा है, अभय मुद्रा में बना हुआ है। सम्राट अशोक बौद्ध बने थे उत्कल प्रदेश की चढ़ाई के बाद। चामर गृहिणी गृहिणी शिल्प है मौर्यकालीन। चंवर धारणी यक्षिणी की मूर्ति प्राप्त हुई दीदारगंज पटना से। सम्राट अशोक की राजधानी पाटलिपुत्र में थी। अशोक ने आयोजन किया था तृतीय बौद्ध संगीत का। लाट व परगहा अंग है बौद्धकालीन स्तंभों का। लाट व परगहा स्तंभ के अंग होते हैं या भाग होते हैं। मौर्यकालीन निर्मित अशोक स्तंभ का प्रभाव भारत एवं ईरान से मिलता है। अशोककालीन स्तंभ के शीर्ष पर आकृतियां हैं पशुओं की। अशोक पिलर जो लौरिया नंदन गढ़ गढ़ बिहार में स्थित है, उसकी ऊंचाई है लगभग नौ दशमलव सात मीटर। अशोक स्तंभ पर लिखी गई जो लिपि है वो ब्राह्मी लिपि में लिखी गई है। अशोक स्तंभ बने हुए चुनार सैंडस्टोन से। आगे देखते हैं, अशोक के अभिलेख पर मयूर की आकृति नंदनगढ़ अभिलेख पर है।
धर्मराज का स्तूप बनवाया सम्राट अशोक ने। चित्रित हवेलियां विख्यात है राजस्थान की। राजस्थान के एक नगर का नाम भित्ति चित्र से जुड़ा है जयपुर। जगनिवास महल स्थित है उदयपुर में और एक हजार चार सौ चौवालीस स्तंभों का प्रसिद्ध ऐतिहासिक मंदिर है रणकपुर। इंपॉर्टेंट है, एक हजार चार सौ चौवालीस स्तंभों वाला प्रसिद्ध ऐतिहासिक मंदिर है रणकपुर। तो आज का ये यहीं पर महत्वपूर्ण तथ्यों का वीडियो समाप्त होता है। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और लाइक कर दीजिएगा वीडियो को। अगले वीडियो में ऐसे ही कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों के साथ फिर मिलते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। आपका दिन शुभ हो, मंगल हो।